दोस्तों, मैं राजीव बंसल, आप देख रहे हैं HANSI KI AWAJ। ज्यों ज्यों नगर परिषद का कार्यकाल समाप्ति की ओर जा रहा है, त्यों तो यानी कि चुनावी सरगर्मियां तेज होती जा रही हैं। ये माना कि इस बार कुछ आरक्षण में बदलाव हुआ है, जो पार्षद के वार्ड्स हैं, और अभी हालांकि डेट नहीं आई है, कार्यकाल मई में समाप्त होगा, लेकिन चुनावी बिसात बिछती नजर आ रही है। पार्षदों ने और चेयरमैन ने, जो कि चेयरमैन का चुनाव लड़ने वाले हैं, इच्छुक हैं, उन्होंने कमर कस ली है। सौभाग्यवंश आज हमारे साथ हैं एक ऐसी शख्सियत कहूँ मैं, एक ऐसे पार्षद प्रतिनिधि कहूँ मैं, जिन्होंने अपने प्रोफेशन को जिया है और साथ ही समाज सेवा में अग्रणीय इनकी पारिवारिक पृष्ठभूमि रही है। आप हैं जनाब डॉक्टर अनिल शर्मा, और इनका थोड़ा सा मैं परिचय और दे दूं कि ये डॉक्टर श्री शर्मा जो वार्ड नंबर सात की पार्षद और वाइस चेयरमैन है नगर परिषद के, उनके पिताश्री हैं। लेकिन उम्र में लगते नहीं है, उम्र को तो ये पीछे छोड़ गए हैं कि, और बड़े यंग और डायनामिक लगते हैं। आइए इन्हीं से बात करते हैं डॉक्टर साहब से कि आगे की आपकी क्या रणनीति रहेगी। वार्ड नंबर सात जो कि आपकी बेटी वाइस चेयरमैन रही जहां से, वहां से चुनाव लड़ेंगे या कहीं और आपकी ऐसी रणनीति है चुनाव लड़ने की? तो डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आपका HANSI KI AWAJ पे अभिनंदन है, स्वागत है, इस्तकबाल है मैं करता हूँ।
धन्यवाद राजीव जी।
हम्म,
राजीव जी, पहले तो मैं आपका धन्यवाद करना चाहूँगा। HANSI KI AWAJ पे आपने मुझे आने का मौका दिया, लोगों को कुछ पहचान बनाने का मौका दिया।
हम्म।
तो मैं आपका हृदय से आभारी हूँ और हांसी की जनता को, स्पेशली मेरी सात वार्ड की जनता को, सबको जो है प्रणाम करता हूँ।
डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो मैं, आप मेरे साथ सहपाठी भी रहे हैं, बाल सखा भी रहे हैं, ये जो मूछें हैं जो आपकी बड़ी खूबसूरत लग रही हैं, ये पर है राजपूताना टाइप मूछें जो आपने रखी हैं, तो आपके चेहरे को और ज़्यादा खसूसियत दे रही हैं, खिला रही हैं।
धन्यवाद सर, धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।
सीधे प्रश्न पे आता हूँ। पिछली योजना का कार्यकाल समाप्ति की ओर है, बाईस मई को हाउस यानी कि समाप्त हो जाएगा, उसके बाद चेयरमैन का चुनाव इस बार बिल्कुल सीधे है, डायरेक्ट है।
बेटी वार्ड नंबर सात में काम करती रही हैं। कैसा कार्यकाल गुजरा आपका? वार्ड नंबर सात के जो आपके बासिंदे हैं, वोटर्स हैं, वो आपकी कार्यशैली से कितने प्रभावित हैं? कुछ थोड़ा बहुत नाराज़गी भी होगी उनमें जो?
सर, एक बार बनने के बाद थोड़ी बहुत कहीं ना कहीं किसी ना किसी की नाराज़गी रह जाती है और कुछ मेरा बिटिया का स्वास्थ्य ठीक ना होने की वजह से वो अस्वस्थ रही, तो उस वजह से थोड़ा बहुत हम लोग उसको नहीं देख पाए। परंतु एक बात मैं आपको कहता हूँ कि सात वार्ड की जनता को जहाँ तीस तीस साल पैंतीस पैंतीस साल से लोगों को पानी नहीं मिला था, मूलभूत सुविधाओं में लाइट की, पानी की, सड़कों की, वो सुविधा अब मेरे पूरे वार्ड का देख लीजिएगा सर। सात वार्ड में बजरिया चौक की रोड बनी, सदर बाजार में जो है आपका पूरी रोड बनी है सीमेंट की, कितने सालों में बनी है। ये हमारे प्रयास थे और हमारे विधायक महोदय के उनका जो आशीर्वाद रहा उससे ये बनी है।
जी।
परंतु प्रयास हमने हर तरह का किया। पानी की समस्या आज ये यहाँ तक ख़त्म हो गई है, यहाँ तक ख़त्म हो गई है। देखिए साहब कि जहाँ पैंतीस सालों तक पानी नहीं पहुँचता था, आज बिना मोटर के वहाँ पानी पहुँच रहा है। हम लोगों ने ये काम किया। आप ये वार्ड में किसी प्रकार से भी आप तसल्ली कर सकते हैं।
वार्ड में आपके कूड़ा लिफ्टिंग की बड़ी प्रॉब्लम रही, टिप्पर भी मेरे ख्याल बहुत अरसे से लगा नहीं इस वार्ड में, जिसके लिए आप जदोजहद भी करते रहे।
सर, अब उसके लिए मैं आपको क्या बताऊं, लोग तो कहीं भी नहीं बख्शते सर। जो मानदेय बेटी को मिलता था आठ हज़ार रुपये, सात हज़ार रुपये, छः हज़ार, जो भी मिलता था, आज तक किसी ने ये तो पूछा नहीं कि आपका ये लिफ्ट करने वाला, कूड़ा लिफ्ट करने वाला जो आता है वो कहाँ है, किससे आता है।
हाँ।
वो हम लोगों ने खुद अपनी जेब से या वो मानदेय के रूप में जो हम लोग उनको देते रहे, हमने कभी अपने घर में कोई पैसा नहीं रखा।
अक्सर हाउस की मीटिंग में ऐसा होता है कि वहाँ बोल देते हैं, फिर उसके बाद फिर सब कुछ हो जाता है। तो क्या आप चेयरमैन की सभी बातों को यस करते थे या गलत बातों को उसका अपोज भी करते थे?
सर, जो गलत है वो गलत है और जो सही है उसमें उनके साथ है।
साथ है, आपने उनका साथ भी दिया, हर हर चीज़ में साथ दिया या?
बिल्कुल बिल्कुल दिया। हर चीज़ में तो आप राजीव जी आप खुद देख रहे हैं कि तेरह और चौदह का जहाँ आंकड़ा था, उस चौदहवां आंकड़े में नंबर में जो है वो नंबर हमारा ही तो था ना,
हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल,
वो नंबर हमारा ही था।
हाँ
परंतु मैं उन बातों को भूल गया हूँ, मैं नहीं जा, जाना चाहता हूँ उन बातों में।
बोलिए।
तो पिछली बार इस योजना में यानी कि जो कार्यकाल समाप्त होता है इसमें तो ग्रांट बहुत आई है, बहुत यानी कि सौ करोड़ से भी अधिक यानी ग्रांट आई है। आपको लगता है कि इसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन हुआ है या और ज़्यादा हो सकता था?
सर और ज़्यादा हो सकता था, बिल्कुल मैं कहता हूँ और ज़्यादा हो सकता था, परंतु कई समस्या ऐसी भी रही, कभी पब्लिक हेल्थ ने खोद दिया तो नगर परिषद ने उसको कवर कर दिया, फिर वो नगर परिषद ने कवर किया, पब्लिक हेल्थ ने खोद दिया, ये समन्वय नहीं रहा इनका आपस में जो है।
हो सकता था। हाँ हाँ, ये समन्वय नहीं रहा।
और ये ऐतिहासिक शहर है सर, इसके लिए समस्याएं बहुत बड़ी बड़ी हैं, सीवर की, पूरे शहर की कह रहा हूँ मैं आपको, ये नहीं कह रहा मैं कि पूरे शहर की समस्या नहीं, एक मास्टर प्लान चाहिए इसके लिए।
हाँ, एक मास्टर प्लान की जरूरत है।
आप उसको बहुत टारगेट करना पड़ेगा आपको कि कहाँ ये प्रॉब्लम हमारी आ रही है और उसका समाधान एक टेक्निकल पर्सन से करवाना पड़ेगा आपको उससे।
आप आरएसएस की पृष्ठभूमि से हैं, आपके पिताश्री आदरणीय श्रद्धेय डॉक्टर रामनिवास भारद्वाज जी आरएसएस से जुड़े रहे हैं। अगली रणनीति क्या है कि सात वार्ड से चुनाव आप लड़ेंगे, कोई और फैमिली मेंबर लड़ेगा या डॉक्टर श्री रिटेन करेंगी, और आप खुद कहाँ से लड़ने जा रहे हैं, जरा पब्लिक को बताइए।
सर जहाँ तक बिटिया के बारे में कहना चाहूँगा आपसे, बिटिया का स्वास्थ्य ठीक ना होने की वजह से वो अब की बार चुनाव नहीं लड़ पाएगी।
अच्छा।
वैसे भगवान की कृपा से बिल्कुल स्वस्थ है वो, फिर भी हम लोग चाहते नहीं कि वो फील्ड में जाए और इसलिए मैं अपने बेटे को शिवम शर्मा को सात वार्ड से चुनाव लड़ने के लिए पूरी तैयारी में है।
अच्छा, बेटा जवान हो गया।
बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल, he is L L B.
अच्छा। अच्छा,
हाँ बिल्कुल सर, और बिल्कुल उसको मैदान में लेके आएंगे। और जहाँ तक रही मेरी बात, जब तक विधायक जी का आशीर्वाद नहीं मिला, विधायक जी का आशीर्वाद होगा तो विधायक जी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर पूरे शहर की तरक्की के लिए जी जान एक कर दूंगा सर।
हम्म।
ना खाऊंगा ना खाने दूंगा।
तो ये मैं समझा नहीं, आपने एक पहली सी पूछ दी, क्या खाऊंगा नहीं खाने दूंगा, क्या चेयरमैन की मंशा रखते हैं क्या चुनाव में?
वो एक ना बिल्कुल चेयरमैन की मंशा मेरे बिल्कुल है सर।
हाँ।
और ऐसा इस शहर को, ऐतिहासिक शहर को एक मॉडर्न सिटी बनाने की एक मेरी ख्वाहिश है, जिसको मैं चाहता हूं कि वो बनाऊं मैं।
हम्म। बेशर्ते कि आपको भाजपा का,
भाजपा का मुझे अगर कोई उम्मीदवारी का मौका मिलता है तो
आप कितने अस्वस्थ हैं, भाजपा की लाइन में बहुत से खड़े हैं, और आप स्वयं कितने अस्वस्थ हैं कि भाजपा आपको ऑन करेगी?
मैं बिल्कुल आश्वस्त हूँ सर, बिल्कुल।
अच्छा,
किसी प्रकार की छवि के ऊपर मेरी इस पाँच साल के कार्यकाल में बेटी के होते हुए हमारे परिवार पे किसी प्रकार का कोई छवि को कहीं हमने आंच नहीं आने दी सर।
तो चेयरमैन की ताल बिल्कुल ठोकेंगे आप।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
और यानी कि सत्ता पक्ष से ठोकेंगे।
सत्ता पक्ष से सर, विधायक जी का आशीर्वाद हुआ तो।
हाँ।
मैं किसी ऐसी वैसी बात में नहीं जाना चाहता सर।
विधायक जी से आपकी कोऑर्डिनेशन और ट्यूनिंग बहुत बढ़िया है।
बिल्कुल बहुत बढ़िया है सर। हमने उनका कंधे से कंधा मिला के जो साथ विधायक जी का इलेक्शन था जब, हमने कंधा से कंधा मिलाकर उनके साथ पूरा साथ दिया है।
यानी कि पिछली योजना में जो कमी रही उसको आप पूरा करेंगे।
पूरा करना चाहूँगा सर, बिल्कुल। और पूरा पूरा नहीं करूँगा सर, मॉडर्न सिटी का एक नक्शा देना चाहता हूँ शहर को।
हाँ। और परिषद को बिल्कुल भ्रष्टाचार मुक्ति ही कर दोगे बिल्कुल।
बिल्कुल सर, मेरा वादा है इस प्रकार के हांसी की जनता को, परिषद में किसी को लाइन में नहीं लगना पड़ेगा, घर बैठे बैठे काम होंगे। ये मेरे वार्ड के जो पार्षद बनेंगे, ये उनसे भी मैं अनुरोध करता हूँ कि परिषद में किसी के कार्य के लिए कोई आदमी ना आए, उनके घर बैठे बैठे कार्य होने चाहिए।
ये तो बहुत बड़ी बात है, आपने ताल ठोक दी है। और यानी कि थोड़ा सा यानी कि यानी वार्ड नंबर सात के लोगों को इस बात का तो मलाल रहता है कि भी वो खुद स्वयं कम रही डॉक्टर श्री और उसका सारा कार्यभार आपको दायित्व लेना पड़ा उसको।
सर उसके लिए मैं, जनता जानती है, जनता को मालूम भी है कि मेरी बेटी का स्वास्थ्य ठीक नहीं था, परंतु उसके एवज में मेरा बेटा शिवम शर्मा रात दिन एक करते हुए सब कामों के लिए खड़ा रहता था। जिस किसी का रात को भी फ़ोन आया, सुबह फ़ोन आया, रात को आया, 24 घंटे हमारे सबके फ़ोन ऑन रहते थे सर। और हर तकलीफ़ में, दुख में, कोई भी समस्या है शहर की, वार्ड की, हम लोग हमेशा तैयार रहे।
वार्ड नंबर सात से आप स्किप करके पाँच में तो नहीं जाना चाहते?
सर नहीं, पाँच में जाने का मेरा कोई इरादा नहीं है अभी, नहीं,
ये इरादा नहीं है। अच्छा, सात से ही लड़ेंगे।
सात से।
और चेयरमैन का आप बिल्कुल किसको प्रतिद्वंदी मानते हैं चेयरमैन के लिए आप अपने लिए?
सर मेरा तो अभी मैं किसी को प्रतिनिधि मानता नहीं हूँ।
अच्छा,
हाँ, जनता मेरे साथ में, जनता को मैंने काम दिया है, काम करवाया है, जनता जानती है। कुछ कमियाँ रह जाती हैं, मैं कभी ये नहीं कहता मैं हंड्रेड परसेंट ठीक हूँ, कमियाँ रह जाती हैं, परंतु मैं उसको पूर्ण रूप से करके दिखाऊंगा।
हाँ। हाउस की मीटिंग में बराबर बोलते रहे हैं जो भी तो।
बिल्कुल बोलती रही बेटी, बोलती रही है सर, जो गलत है वो गलत और जो सही है सही।
हाँ। यानी मन बना लिया है आप चेयरमैन का बेटा यानी कि शिवम वार्ड नंबर सात से यानी पार्षद का चुनाव लड़ेगा।
मैंने सर आपको फिर बताया, अगर मेरा विधायक जी का आशीर्वाद रहा तभी मैं चेयरमैन के इलेक्शन लड़ूंगा, अदरवाइज मैं नहीं लड़ूंगा।
हाँ, नहीं बहुत बिल्कुल स्पष्ट कर दिया।
बिल्कुल स्पष्ट कर रहा हूं सर। और बेटे को सात वार्ड से जरूर।
चुनाव लड़े।
ये थे डॉक्टर अनिल शर्मा और इनका निकनेम तो मैं सब जानते हैं, डब्बू के नाम से भी जाने जाते हैं। वो मैं नहीं कहना चाहता था, लेकिन पॉपुलर उससे हैं कि लोग मेरे जैसे जो इनके साथ रहे हैं वो डब्बू कह के भी बोलते हैं। बिल्कुल स्पष्ट कर दिया है कि डॉक्टर श्री शर्मा जो हमारी इनकी बेटी है, पिछले दिनों वाइस चेयरमैन रही है, वो थोड़ी अस्वस्थ हैं, तो बेटा शिवम जो लॉ ग्रेजुएट है, कानून का जानकार है, वो यहाँ से चुनाव लड़ेगा और ये स्वयं ताल ठोकेंगे, यानी कि बीजेपी से चेयरमैन की अगर इनको टिकट मिलती है तो चूकेंगे नहीं और शहर की काया पलट करके शहर को रोल मॉडल और एक मॉडल सिटी बनाने का काम करेंगे। डॉक्टर साहब, आप हमारे चैनल पे आए और चैनल को गुलजार किया, हम आपका पुनः धन्यवाद करते हैं और आपसे बस
धन्यवाद सर, आप आपका भी राजीव जी बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने अपना कीमती समय मुझे भी दिया।
sir sir it's my privilege. बस इतना ही कहूँगा, मेरा लास्ट शेर है, चले जाते हैं आपकी महफिल से हम, अगर दिल घबराए डॉक्टर साहब तो फिर बुलाइए।